हेलो स्टूडेंट, RSCIT exam कल के लिए जो है छह दिसंबर 2020 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो कि कल एग्जाम में आने लायक है, यानी वही क्वेश्चंस जो है आ सकते हैं आपके एग्जाम में छह दिसंबर के एग्जाम में। इस क्वेश्चंस को देखने के बाद आप जो है पास आसानी से हो सकते हैं और परसेंट भी बन सकते हैं। लेकिन ये कि ये जो क्वेश्चन है इनमें से बहुत सारे 25 से 30 क्वेश्चन है वो आपके RSCIT exam के पेपर में, कल के जो पेपर में आपको दिखने को मिल जाएंगे। Sandhya कंप्यूटर सेंटर जो कि सबसे विश्वसनीय सेंटर है, तो वहां उसके द्वारा जो तैयार की गई ये जो सीरीज है, ये जो पार्ट है 35 प्रश्नों की जो सीरीज है, वो आप एक बार पूरी की पूरी रट लो, मतलब पूरी की पूरी एक याद कर लो, क्योंकि यही क्वेश्चंस आपको कल के एग्जाम में दिखने को मिल सकते हैं। यहां पर बढ़ते हैं पहले क्वेश्चंस की ओर। पहली जनरेशन पीढ़ी का मुख्य जो कंपार्टमेंट है वो क्या था? तो यहां पर जो है इसका बी ऑप्शन सही है, वैक्यूम ट्यूब और वॉल्व। ठीक है, ये जो इसके क्या थे मुख्य यानी मेन कंपोनेंट थे। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। RSCIT exam के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ साथ आपको बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम की जानकारी भी मिलेंगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। यहां पर सेकंड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर डेटा भंडारण क्षमता और प्रदर्शन के आधार पर सबसे पावरफुल कंप्यूटर माना जाता है? सभी को यह क्वेश्चन आना चाहिए। कौन सा है? सुपर कंप्यूटर, जो कि सबसे भंडारण क्षमता और प्रदर्शन के आधार पर क्या है, सबसे पावरफुल कंप्यूटर कहा जाता है। यहां पर तीसरा है, प्रिंटर और मॉनिटर निम्न में से किसका उदाहरण माने जाते हैं, ये किसके एग्जाम्पल है? तो यहां पर आपको इसका यहां पर जो आउटपुट डिवाइस है, ये कौन सी डिवाइस है? आउटपुट, जो क्या करती है, आउटपुट देती है। यहां पर यहां पर देख सकते हैं चौथा क्वेश्चन, ठीक है, निम्न में से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है? उदाहरण है और नहीं है, इसमें भी आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। ध्यान से आपको जो इस क्वेश्चंस को पढ़ना है, जो भी RSCIT exam में क्वेश्चंस आए उनको ध्यान से क्वेश्चंस को पढ़ना है, फिर उसके ऑप्शंस को देखना है और सोच समझकर, ठीक है, अपने दिमाग लगाकर आपको उन आंसर का जो है गोला करना है। ठीक है, ऐसे मत करना, ठीक है, ये मैं आप सभी को बता दूं। चौथे क्वेश्चन का जो आंसर है वो है सी, विंडोज सेवन। ठीक है, तो ये इसका एकदम कंप्लीट आंसर हो गया। अब यहाँ पर पांचवा जो क्वेश्चन है वो है, इनमें से कंप्यूटर हार्डवेयर को रन करता है और दूसरे को रन करने में प्लेटफॉर्म तैयार करता है। मोस्ट क्वेश्चन है और थोड़ा कंफ्यूज वाला क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपको बता दूं इसका जो कंसेप्ट है वो क्लियर रखना। इसका ऑप्शन सही होगा ऑपरेटिंग सिस्टम। यहां पर सट्टा क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, ऐसी कौन सी मेमोरी है, ठीक है, यहां पर सट्टे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ऐसी कौन सी मेमोरी है जो रैम द्वारा अधिक बार प्रयोग में आने वाली सूचना को संग्रहित किया जाता है? तो यहां पर सट्टे का ऑप्शन सही हो जाएगा, वो है सी, कैश मेमोरी। ठीक है, तो यहां पर जो भी क्वेश्चन है वो एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए, फिर ऑप्शन देखिए, फिर उसका जो है आपको आंसर देना है। सातवां क्वेश्चन से एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जो पेपर मीडिया पर बने पेंसिल के निशान को स्कैन पढ़ने का कार्य करती है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका हो जाएगा ओ एम आर।
जो कि आप भर रहे हैं वही है इसका ऑप्शन। आठवां है निम्न में से कौन सा एक पेज ओरिएंटेशन का प्रकार है, तो दोनों है पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। अब यह एग्जाम में आ सकता है कि पोर्ट्रेट और लैंडस्केप क्या है, तो यह है पेज ओरिएंटेशन। नवा क्वेश्चन से आउट आउटलुक माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज किस प्रकार के खाताओं का समर्थन करता है, यह है नवा क्वेश्चन और इसका सही है ए और बी, यानी दोनों है पॉप थ्री और I M A P, ठीक है। अब है दसवां क्वेश्चन जो कि बहुत ही सिंपल है, मोबाइल में स्क्रीन लॉक विकल्प है, तो उपरोक्त सभी हैं। बार बार ये क्वेश्चन आ रहा है सभी पेपर सीरीज में, इसलिए ये आने लायक क्वेश्चन है। ग्यारहवां है कंप्यूटर के साथ संयोजन के रूप में इस्तेमाल करने वाले प्रिंटर में से कौन टोनर का उपयोग करते हुए प्रिंट करता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसका सही ऑप्शन है लेजर प्रिंटर। बारहवां क्वेश्चन है जो कि अच्छा क्वेश्चन है, यूआरएल का पूरा नाम जो कि आप सभी को पता होना चाहिए, इसका पूरा नाम है यूनिफॉर्म रन लोकेटर, ठीक है, सॉरी यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, यानी वो ये ऑप्शन सही है, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तेरहवां है सरकारी सेवाओं को नागरिक तक किस माध्यम से पहुंचाया जाता है, मतलब किस मीडियम के द्वारा जो है पहुंचाया जाता है, इसका सही ऑप्शन है ई गवर्नेंस। चौदहवां है एक नामित है डिस्क पर फाइलों को स्टोर करती है, ठीक है। यहाँ पर ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं खाली जगह वाले, वो आपको सोच समझकर यानी बहुत ही अच्छी तरह से कंसेप्ट क्लियर करके इनका आंसर देना है, इसका सही ऑप्शन जाएगा फोल्डर। पंद्रह है ईपीडीएस के संदर्भ में बीपीएल का पूरा नाम बिलो पॉवर्टी लाइन और एपीएल का पूछे तो एबो पॉवर्टी लाइन। एसएसओ का पूर्ण नाम जो है वो है सिंगल साइन ऑन, ठीक है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सत्रहवां है टाइम्स न्यू रोमन क्या है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो ये क्या है, तो आपको जो है अच्छी तरह से याद होना चाहिए, ये क्या है, एक फॉन्ट है। आपको मैं जो मोस्ट फॉन्ट है वो याद कर लेनी है, मोस्ट फॉन्ट स्टाइल याद कर लेनी है, ठीक है, और शार्ट जितने भी है पाई साठ बार साठ वो भी याद कर लेना है। अठारहवां क्वेश्चन से दस्तावेज में नया पैराग्राफ दर्ज करने के प्रयोग किया जाता है, अठारहवां क्वेश्चन से सी इंटर बटन। फिर है उन्नीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से राजस्थान सरकार द्वारा चलित एक ई कॉमर्स का जो उदाहरण है वो क्या है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा डी, ठीक है, ये है ई बाजार। बीसवां क्वेश्चन है यहाँ पर जॉब सर्च वेबसाइट एक उदाहरण है, ठीक है, तो यहाँ पर मोनस्टर डॉट कॉम है वो भी एक क्या है, एक जॉब सर्च जो वेबसाइट का एक एग्जाम्पल है। उसी प्रकार से यहाँ पर नौकरी डॉट कॉम है, ठीक है, बहुत सारी ऐसी है। इक्कीसवां है power point में नई स्लाइड जोड़ने के लिए शॉर्टकट कीज का जो है किस शॉर्टकट कीज का है वो उपयोग किया जाता है, तो ये है ये ऑप्शन सही है, कंट्रोल प्लस एम से हम नई स्लाइड को क्या करते हैं ऐड कर सकते हैं। बाईसवां क्वेश्चन है power point में वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो शुरू करने के लिए शॉर्टकट कीज का जो प्रयोग करते हैं वो है एफ फाइव, ठीक है, यहाँ पर एफ फाइव जब हम प्रेस करेंगे तो वो स्लाइड है वो शुरू हो जाएगी, इसका जो सही ऑप्शन यही है।
तेईसवां है ms word 2010 में पोर्ट्रेट व लैंडस्केप क्या है, ठीक है, यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए ms word 2010 बताया है, ठीक है, जिससे क्या है स्टूडेंट कंफ्यूज हो, लेकिन कोई कंफ्यूज नहीं होना है, पेज ओरिएंटेशन ही है। ms excel में फॉर्मूले की शुरुआत होती है वो इक्वल से होती है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। पच्चीसवां है ms excel में एक चार्ट का प्रकार नहीं है, पच्चीसवां क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डी यानी डेटाबेस। यहाँ पर जो छब्बीसवां क्वेश्चन है वो है निम्न में से किस प्रेजेंटेशन प्रोग्राम कहा जाता है, ठीक है, किसको प्रेजेंटेशन जो है प्रोग्राम कहा जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, power point को कहा जाता है। सत्ताईसवां है किस शॉर्टकट किस द्वारा किसी डॉक्यूमेंट में हाइपर लिंक जोड़ा जा सकता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सी ऑप्शन सही है, कंट्रोल प्लस के करके जो है हम जोड़ सकते हैं। अट्ठाईसवां है नवीनतम मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है, जो कि नवीनतम है बी नोगाट, ठीक है, और आपको सबसे पहला ऐसा भी कोई पूछ सकते हैं जो है एस्ट्रो। उनतीसवां है निम्न में से कौन सा एक साइबर खतरे का प्रकार है, तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका ऑप्शन हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है, जितने भी दिखाई दे रहे हैं वो है। तीसरा है निम्न में से कौन सा एक साइबर सुरक्षा का प्रकार है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बी है एंटीवायरस, ठीक है। यहाँ पर इकतीसवां क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बना हुआ है, माइक्रोसॉफ्ट power point में किस कुंजी द्वारा स्लाइड शो को रोका जा सकता है, तो किसके द्वारा रोका जा सकता है, किसके द्वारा बंद किया जा सकता है, इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, एस्केप के द्वारा ही रोका जा सकता है। मोशन पाथ क्या है, तो ये क्या है, बत्तीसवां क्वेश्चन से, तो ये है एक स्लाइड पर आइटम को मूव करने का तरीका। तैंतीसवां क्वेश्चन से एक स्लाइड शो में स्लाइड्स चेंज होने पर डिस्प्ले के लिए एम्प्लाइड इफेक्ट क्या कहलाता है, ये जो है इसको कंप्यूटर की भाषा में या ms power point की भाषा में क्या कहा जाता है, स्लाइड ट्रांजिशन कहा जाता है। चौंतीसवां क्वेश्चन है एक कंप्यूटर वायरस जो पहचान को रोकने के प्रयास में एंटीवायरस प्रोग्राम पर चक्रीय रूप से हमले करता है, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है रेट्रो वायरस, याद रखना है नाम। पैंतीसवां है भारतीय आईटी अधिनियम 2000 आईटी एक्ट 2000 के नियम के किस क्षेत्र को नियंत्रित करने के लिए तैयार किए गए हैं, ये थोड़ा बेसिक लेवल का जो क्वेश्चन है इसलिए हम कहेंगे यहाँ पर इसका जो आंसर है वो है सूचना प्रौद्योगिकी, ठीक है। तो ये थे 35 क्वेश्चन जो कि कल के 6 दिसंबर 2020 के पेपर में आने लायक थे, इसलिए इन सभी प्रश्नों को एक बार आप पूरे के पूरे रट लेना, वीडियो चाहे 2 3 4 बार देखिए, लेकिन ये सभी प्रश्न आपको याद होना बहुत ही जरूरी है, इसलिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दिया, क्योंकि Sandhya computer centre चैनल के माध्यम से आपको जितने भी RSCIT exam होंगे उनके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, मोस्ट जो भी न्यूज होगी या कुछ इंस्ट्रक्शन RSCIT exam से रिलेट में और अधिक जो भी और कोर्सेज है RSCIT के अलावा ट्रिपल सी जो कोर्सेज है जो भी हैं, ठीक है, डीसीए है, उनके बारे में भी पल पल जो है जानकारी आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।